देखिए, हम लोग इतना कॉन्फिडेंस थे और ख़ास करके हमारा यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जिस तरह एक्ट ईस्ट पॉलिसी के माध्यम से Tripura को उन्होंने देखते हैं कि फिर से हमारा सरकार बनना ही था। भारतीय जनता पार्टी और I P F T का जो अलायंस हम लोग के साथ है, ये सरकार आना ही था। तो जिस तरह हमारा ये गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट सच्चाई के साथ जनता के लिए काम किए हैं और अंतिम व्यक्ति के लिए जिस तरह काम प्रधानमंत्री जी जिस तरह काम किए हैं, उसके आधार पर हम लोग निश्चिंत थे कि हमारा सरकार दोबारा आएंगे। और इसीलिए मैं सर्वप्रथम मैं हमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी उनको मैं बधाई देना चाहता हूं और उनको धन्यवाद देना चाहता हूं जो जिस तरह उन्होंने हमारा मनोबल बढ़ाया और जिस तरह देश के साथ साथ Tripura को आगे बढ़ाया, जिस तरह उन्होंने Tripura को लिए सोचते हैं, ये आपका कनेक्टिविटी हो, ये एयरवेज ही हो, इंटरनेट हो, रेलवे हो, सब जगह में उन्होंने जिस तरह उन्होंने एड्रेस किया और जिस तरह Tripura में हम लोग कभी सोचे भी नहीं थे यहाँ पर ब्रॉड गेज का कभी रेल आ सकता है, यहाँ से राजधानी भी जाता है, कंचनजंगा जा रहा है, ग्यारह एक्सप्रेस ट्रेन Tripura से जा रहे हैं। नेशनल हाईवे का जहाँ तक सवाल है, यहाँ ऑलरेडी सात नेशनल हाईवे का काम चल रहा है, ऊपर से और नेशनल हाईवे कम से कम लगभग सात नेशनल हाईवे का उसका आर्थिक मंजूरी भी दिया गया है। तो इस हिसाब से ये छोटा पहाड़ी प्रदेश है और ख़ास करके हमारा जनजाति एरिया में ये कनेक्टिविटी इतना अच्छा हो गया, जहाँ पहले छः घंटा, सात घंटा, आठ घंटा लगता था, वहाँ अभी दो घंटा, एक घंटा इस तरह इस समय बचा के हम लोग पहुँच सकते हैं। और बांग्लादेश के साथ हमारा जो कनेक्टिविटी इतना अच्छा हो गया, यहाँ पर रेल का लाइन भी अभी वो भी रेल लाइन भी तैयार हो गया है पूरा, तो ये भी अभी चालू होना होने वाला है कुछ ही दिन में। तो बांग्लादेश के साथ हमारा जो संबंध क्योंकि बहुत ही अच्छा है, तो इससे Tripura का बिजनेस काफ़ी हद तक बढ़ेगा। और ये मैत्री सेतु जो साबरूम में बना है, ये नेशनल मैं समझता हूँ ये ईस्ट साउथ ईस्ट एशिया का प्रवेशद्वार है। इससे भी काफ़ी जो हमारा बिजनेस काफ़ी बढ़ेगा और पर्यटन का दृष्टि से बहुत लोग यहाँ आ पाएंगे, पूरा साउथ ईस्ट एशिया में जा पाएंगे और आ भी सकता है। तो इसलिए Tripura का फ्यूचर जो है, प्रधानमंत्री जी जिस तरह सोचते हैं, ये जरूर ये वास्तविक होगा यहाँ पर।